धर्म संकट, moral dilemma, कश्मकश, हम सब की ज़िंदगी में बारहा इसका सामना करना पड़ता है। सेकेंड वर्ल्ड वार का वक्त था और जर्मन सेनाएं फ्रांस में घुस गई थीं। जर्मन सैनिकों ने एक विधवा माँ को पकड़ा जिसके दो जवान बच्चे उस वॉर में लड़ रहे थे। पहले तो उन्होंने सोचा कि उन दोनों को उड़ा दें, लेकिन जब देखा कि अरे ये तो विडो औरत है और इसके दोनों बच्चे हैं। भाग के आई माँ लिपट गई बच्चों के सीने से और सामने खड़ी हो गई जर्मनों के। जर्मन सैनिकों ने सोचा कि एक विकल्प दिया जा सकता है। उन्होंने उस माँ से कहा कि आपकी अवस्था ऐसी है और हम समझते हैं कि कम से कम एक बच्चे को आपके साथ रहना चाहिए, तो आप ही चुन लें कौन सा बच्चा आपके साथ रहे और दूसरे को हम गोली मार देंगे। ये आपके ऊपर है, हम इससे ज़्यादा क्या कर सकते हैं? हम एक दुश्मन के बच्चों को कैसे छोड़ सकते हैं? ये तो हमारी करुणा है कि हम एक को छोड़ रहे हैं। और क्या करेगी वो माँ, कैसे डिसाइड करेगी कि किस बच्चे का वो चुनाव करे, किसे चुने और किस बच्चे को जाने दे? ये नहीं, नहीं वो नहीं, वो नहीं, ये नहीं, ये नहीं, मैं ही क्यों नहीं मर जाती? पर उसके पास खुद के मरने का विकल्प नहीं था, और मर भी जाती तो भी दोनों बच्चे मारे जाते। तो क्या करेगी वो, कैसे डिसाइड करे, कैसे चूज करे कि किस बच्चे को अपने साथ रखना है और किसको मौत के मुंह में जाने देना है। अगर वो इसको चुनती है तो जीवन भर ये सालता रहेगा कि मैंने उस बच्चे को नहीं बचाया। अगर उस बच्चे को चुनती है तो जीवन भर ये सालता रहेगा कि मैंने इसे नहीं बचाया। अपराध बोध की शिकार वो माँ कैसे जिएगी? पर उसे एक decision लेना है, एक निर्णय लेना है, जहां सब कुछ चला जाना है वहां कम से कम एक बच्चे को बचाया जा सकता है। क्या है ये दुविधा, क्या है ये कश्मकश? अभी पिछले दिनों हमने पेपर में ही पढ़ा था कि एक मदर की, एक माँ की मृत्यु हो गई थी, उसके 4 या 5 बच्चे थे और उनकी मृत्यु कोरोना संक्रमण से हो गई थी। चारों बच्चों ने उनको कंधा दिया और फिर एक एक करके वो चारों बच्चे इस दुनिया से चले गए।
तो वो जानते थे कि ये संक्रमण करने वाली बीमारी है, वो जानते थे कि इससे जान को खतरा है, फिर उन्होंने कंधा क्यों दिया? ये क्या कश्मकश रही होगी, ये क्या सोचा होगा उन्होंने कि माँ है जिसने मुझे पाला पोसा बड़ा किया, जिसने मुझे पैदा किया, आज वो दुनिया से जा रही है तो हम कंधा भी न दें, केवल इस डर से कि हमको कुछ हो सकता है। या तो अपने को चुने या उस माँ की अंतिम यात्रा में अपने सहयोग को चुने, या समाज को देखें कि समाज क्या कहेगा कि अरे चार चार पांच पांच बच्चे हो, किसी ने कंधा नहीं दिया। कश्मकश, डायलमा, और वो भी नैतिक रूप से, वो भी मॉरल रूप से ये डायलमा। इसी को कहते हैं हमारी भारतीय भाषा में धर्म संकट। धर्म संकट एक ऐसी अवस्था है, एक ऐसी situation है जहां आप कोई भी चुनाव कर लें, कुछ भी चुन लें, उसमें जीवन भर वो आपको पश्चाताप के आंसू जरूर रुलाएगा। चाहे आप लाख कोशिश कर लें, पर जीवन भर आपको किसी न किसी बात के लिए पछताना पड़ेगा। चाहे आप इस पक्ष का चुनाव करें, चाहे आप उस पक्ष का चुनाव करें, पर एक पीड़ा, एक दर्द, एक खलिश, एक वेदना जीवन भर आपको सालती रहेगी। इस situation को समझने के लिए सबसे गहरा और सबसे अच्छा उदाहरण महाभारत है। महाभारत के सभी पात्र, या आप कह सकते हैं सारे के सारे जो मुख्य किरदार हैं, मुख्य कैरेक्टर्स जो हैं, वो सभी इस दुविधा के, इस धर्म संकट के शिकार हैं। भीष्म शिकार हैं कि उन्होंने एक बड़ी प्रतिज्ञा ले ली है कि जब तक जीवित रहेंगे हस्तिनापुर की रक्षा करते रहेंगे। जो भी हस्तिनापुर पर राजा विराजमान होगा वो उसके समर्थन में खड़े होंगे। अब उनके सामने एक ये प्रतिज्ञा है, और दूसरा कि न्याय जो है वो दूसरी तरफ है, धर्म जो है वो दूसरी तरफ है। उन्हीं के बच्चों में से किसी ने किसी का हक मारा है, तो क्या वो उसकी तरफ खड़े हों जिधर जस्टिस है, या वो उसकी तरफ खड़े हों जिधर उनकी प्रतिज्ञा ली जाती है। और उन्होंने अपने प्रतिज्ञा का साथ चुना। कर्ण के सामने मुश्किल है कि वो किसे चुने, वो न्याय को चुने कि एहसान को चुने, जो उनके मित्र ने, दुर्योधन ने उन पर एहसान किया है, जो उन्हें जमीन से उठाकर अंग देश का नरेश बनाया। तो वो क्या करें, वो अपने उस मित्र का एहसान चुकाएं या न्याय के पक्ष में खड़े हों। न्याय के पक्ष में खड़े होते हैं तो उनकी आत्मा धिक्कारती है कि तुमने उस मित्र के साथ क्या किया जिसने तुम्हें सब कुछ दिया, और मित्र के साथ खड़े होते हैं तो भी आत्मा धिक्कारती है कि तुमने न्याय का साथ नहीं दिया।
यही बात अर्जुन के साथ है। एक तरफ सारे बंधु बांधव हैं, सारे महापुरुष उनके जीवन के, उनके पितामह, उनके गुरु, उनके बंधु बांधव, और दूसरी तरफ है उनकी अपनी अस्मिता, अपना न्याय, जस्टिस और क्षत्रिय का जो एक धर्म होता है कि वो न्याय के लिए संघर्ष करे, तो वो किसको चुने? और यही तो situation है जिसमें कृष्ण के मुंह से गीता का अवतरण होता है। और स्वयं श्री कृष्ण, उनकी क्या अवस्था है? उन्होंने तो मौके से अपना इंतजाम कर लिया था कि भाई दोनों मेरे रिश्तेदार हैं, मैं किसी की तरफ से लड़ूंगा नहीं, मैं कोई शस्त्र नहीं उठाऊंगा, जो चाहे मेरी सेना ले सकता है, एक तरफ मैं हो सकता हूं, लेकिन मैं हथियार उठाने वाला व्यक्ति नहीं। पर उनके साथ क्या होता है? महाभारत में जब भीष्म ने पूरी तरह से अर्जुन को घेर दिया, जब उनके बाणों से अर्जुन मूर्छित हो गए, तो कृष्ण ने क्या किया? कृष्ण के पास तो कोई शस्त्र भी नहीं था। उन्होंने रथ का पहिया उठाया और भीष्म की तरफ दौड़ पड़े। अब एक प्रतिज्ञा उनकी कि अगर मैं शस्त्र उठाऊं तो मैं अपने पिता का पुत्र नहीं हूं, और अगर वो अपने वचन का पालन करते हैं तो उनके मित्र की जान चली जाती है, अर्जुन की मृत्यु हो सकती है। अब ये दुविधा में कृष्ण क्या करें? कृष्ण ने ये चुना कि भाई ठीक है, लोग मुझे गलत कहें, मुझे वचन भंग करने वाला कहें, मुझे प्रतिज्ञा तोड़ने वाला कहें, मुझे एक पिता की संतान न कहें, लेकिन आज मित्र के जीवन पर संकट है तो मैं अपनी प्रतिज्ञा देखूं कि अपने दोस्त का जीवन देखूं। और फिर वो चुनते हैं कि मित्र का जीवन अमूल्य है। तो ये सारी दुविधाएं जो हैं आपको उस महान महाभारत में मिलती हैं और सभी एक न एक चुनाव करते हैं और जीवन भर उस कलुष के शिकार भी रहते हैं कि ऐसी अवस्था है, ऐसी परिस्थितियां शायद ना आती। युद्ध की समाप्ति के बाद युधिष्ठिर ने यहां तक कहा कि हम जैसे लोग कुत्ते की तरह लड़े, ये कैसी स्वीकारोक्ति है? अगर आप इस दुविधा को समझना चाहें तो एक बहुत अच्छा सा, एक सरल सा उदाहरण मनोवैज्ञानिक देते भी हैं कि एक ट्रैक पर एक ट्रेन भागती चली आ रही है और आगे बाइफर्केशन है। एक तरफ की ट्रैक पर 4-5 मजदूर हैं जो काम कर रहे हैं, उनको कुछ पता नहीं है कि ट्रेन इधर से आ रही है, ट्रेन में कोई सायरन भी नहीं, कोई हॉर्न भी नहीं है। दूसरे ट्रैक पर एक आदमी है जो चल रहा है और लीवर आपके हाथ में है। आप चाहें तो ट्रेन को उस ट्रैक पर डाल सकते हैं जहां 5 आदमी काम कर रहे हैं, आप चाहें तो उस ट्रेन को उस ट्रैक पर डाल सकते हैं जहां एक आदमी काम कर रहा है। आप क्या चुनेंगे? निश्चित रूप से आप कहेंगे यार एक आदमी की तुलना में 5 आदमी की जान बचाना ज़्यादा अच्छा है, ज़्यादा श्रेयस्कर है।
ब्रिटेन के एक बहुत बड़े थिंकर होते थे जेरेमी बेंथम, वो कहा करते थे कि भाई सबसे ज़्यादा लोगों का सबसे ज़्यादा मात्रा में जो सुख है, जो कल्याण है, जो प्लेजर है, वही हमारी कसौटी होनी चाहिए। हमारे इस दुविधापूर्ण जीवन में, हमारे इस तरह तरह के situation में बेंथम ये कहते हैं कि यही एक कसौटी है जिससे हम अपने कर्मों का चुनाव कर सकते हैं, हम अपने एक्शन का चुनाव कर सकते हैं कि हम ये काम करें कि वो काम करें। पर आप क्या करेंगे ऐसे में? तो शायद इस फार्मूले से तो 5 आदमी को बचाएंगे, एक आदमी को जाने देंगे। लेकिन मान लीजिए कि उन उधर 5 मजदूर काम कर रहे हैं और इधर आपका दोस्त उस ट्रैक पर जा रहा है। अब आप क्या करेंगे? अब आप दोस्त को बचाएंगे कि उन 5 अजनबी लोगों को बचाएंगे? आप जो कुछ भी कर लें, अगर आप इस कसौटी को भी मान लें, आप उन 5 लोगों को बचा भी लें, मजदूरों को, और एक आदमी को जाने दें, तो भी आपके मन में ये फांस जीवन भर रहेगी कि वो बेचारा निरीह आदमी मेरे एक्शन से इस जीवन से चला गया। ये दुख, ये पीड़ा, ये दर्द आपको सालता रहेगा। और अगर आपने दोस्त को बचा लिया और 5 आदमी को जाने दिया तो भी आपके मन में अंदर में ये रहेगा कि कैसी situation थी, मैंने अपने दोस्त को, अपने भाई को, अपने जानने वाले को बचाने के लिए 5 निर्दोष लोगों की हत्या कर दी। ऐसे ही जीवन में बहुत सारी दुविधाओं का हम सामना करते हैं। आप किसी से प्रेम करते हैं या करती हैं, आप उससे विवाह करना चाहते हैं, उससे शादी करना चाहते हैं, घर वाले तैयार नहीं हैं, माता पिता इसके बहुत खिलाफ हैं। आप क्या करेंगे आप या क्या करेंगी? अगर आप माता पिता का चुनाव करती हैं तो वो जो प्रेम की प्रतिज्ञा है वो समाप्त। और अगर आप अपने प्रेमी या प्रेमिका के साथ जाते हैं तो वो माता पिता, वो माँ बाप जिन्होंने जीवन भर आपको पाला है, आपके सुख दुख में शामिल रहे हैं, आपका वजूद ही उनसे है, आप उनको दुख पहुंचाते हैं। तो क्या चुनेंगे आप? तय है कि कोई भी एक ही चीज़ चुन सकते हैं, दो चीज़ तो नहीं चुन सकते। लेकिन जो कुछ भी चुनेंगे आप, जीवन भर इस बात का पश्चाताप रहेगा कि आपने या तो अपने प्रेम को छोड़ दिया है या फिर आपने अपने माता पिता को दुख पहुंचाया है। हम सब ऐसी situation से बचने की कोशिश करते हैं और कभी ऐसी situation आ भी जाती है तो हम क्या करें, हमारा मन बेचैन हो जाता है। तो फिर हम बहुत ऐसी चीज़ों के शरण में जाते हैं जिनसे हमें लगता है कि हमें कोई मदद मिल जाएगी। हम धर्म ग्रंथों के शरण में जाते हैं, उस धर्म ग्रंथ में ये लिखा है, उसमें मॉरल ड्यूटी के बारे में ये लिखा है, उस पैगंबर ने ऐसा बताया है, उस गुरु ने ऐसा बताया है। आप अपने नियमित जीवन में किसी को गुरु बनाते हैं, उनके पास दौड़ के जाते हैं, अपने टीचर के पास जाते हैं, हो सकता है अपने माँ बाप के पास भी जाएं, अपने दोस्त के पास जाएं, कोई आपकी मदद करे, मैं इसमें decision कैसे लूं। पर मुश्किल ये है कि आपकी कोई मदद नहीं कर पाता।
आपको एक, चाहे कोई भी व्यक्ति हो, वो कुछ भी कहता हो, लेकिन वो पीड़ा, वो दुख, वो हताशा, वो निराशा, वो decision लेने का जो दर्द है, वो जीवन भर आपके साथ बना रहेगा। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम में फ्रांस में जीन पाल सार्त्र एक दार्शनिक, उनके पास एक नवयुवक आता है। उसका कहना है कि वो एक दुविधा का शिकार है, वो एक डायलेमा का शिकार है, वो क्या करे। वो सार्त्र से कहता है कि आप मेरी मदद करें, मुझे decision लेने में आपकी मदद की ज़रूरत है। बात यूँ है कि मेरे पिता युद्ध में थे और जर्मनों ने उनकी हत्या कर दी, वो उसमें मारे गए, और मेरी इच्छा है कि मैं युद्ध में शामिल हूँ फ्रांस की तरफ से और अपने पिता की मृत्यु का बदला लूँ। पर मेरी एक मुश्किल ये है कि मेरी एक बूढ़ी सी माँ है और मैं उसका अकेला बच्चा हूँ। मेरी ये भी जिम्मेदारी है कि मैं उनका ख्याल रखूँ। अभी तो वो पिता के दुख से भी नहीं उबरी हैं और ऐसे में मैं उन्हें कैसे छोड़ के जा सकता हूँ। अब मेरी मुश्किल ये है कि मैं युद्ध में शामिल हूँ कि माँ की देखभाल करूँ। सार्त्र ने कहा कि इसमें मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता, ये परिस्थितियाँ तुम्हारी हैं और तुम्हें ही decision लेना होगा। तुम्हें decision लेना होगा कि तुम अपने माँ के साथ ही रहना चाहते हो और उनके जीवन को ठीक बनाना चाहते हो, उनकी सेवा करना चाहते हो, इस दुख की घड़ी में तुम उनका हाथ पकड़ के उनके साथ रहना चाहते हो, या तुम्हें अपने पिता की मृत्यु का बदला लेना है। ये दोनों विकल्प तुम्हारे लिए खुले हैं और तुम्हें खुद ही decision लेना होगा, इनके परिणामों को स्वीकार करते हुए, इनकी वेदना, इसकी पीड़ा को एक्सेप्ट करते हुए कि ये तुम्हारा निर्णय है, इसमें तुम्हें कोई मदद नहीं कर सकता। बात तो ऐसी ही है, हम भी भागकर कहीं जाते हैं किसी से मदद मांगने के लिए। क्यों? क्योंकि हम वो जिम्मेदारी नहीं लेना चाहते। हम ये सोचते हैं कि हम ये कह सकें कि फलां ने हमसे कहा था इसलिए मैंने ऐसा किया, वो देखिए उन्होंने, मेरे गुरुजी थे, उन्होंने कहा था ऐसा, मैंने उस किताब में ऐसा पढ़ा था, मैंने उस धर्म ग्रंथ में पढ़ा था, गीता ऐसा कहती है, बाइबल ऐसा कहती है, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको हम उदाहरण लेते हैं और कहते हैं कि उसमें ऐसा लिखा था इसलिए मैंने ऐसा किया। पर सच्चाई क्या है? बावजूद इसके भी आपकी पीड़ा, आपकी दुख, आपकी हताशा, आपकी वेदना कम नहीं होती। और जीवन का यही गहरा पहलू है, मनुष्य होने का यही अर्थ है कि हम अपने decision को ओन करें, हम अपने decision को स्वीकार करें। ये मेरा निर्णय था, ठीक है, उसमें दर्द है, उसमें पीड़ा है, और इसके अलावा मेरे पास चारा क्या था? मुझे इस निर्णय से या उस निर्णय में से किसी एक को चुनना था। मैंने अपने हिसाब से इसको चुना और मैं उसकी जिम्मेदारी लेता हूँ। उसके जो भी कॉन्सिक्वेंसेस हैं, जो भी उसके परिणाम हैं, उसका जिम्मेदार मैं हूँ। और शायद ह्यूमन डिग्निटी के लिए और मनुष्यता के लिए यही सबसे मौलिक चीज़ है, यही सबसे आधारभूत चीज़ है। आप कहेंगे कि अखिलेश हमेशा तो ऐसा नहीं होता।
बात ठीक है, हमेशा नहीं होता, हमेशा जीवन मरण का प्रश्न इस तरह के क्वेश्चन अराइज नहीं होते, लेकिन सामान्य जीवन में भी लगातार, चाहे आप राजनीति में हो, चाहे आप ऑफिस में हो, चाहे आप घर में हो, चाहे आप समाज में हो, इस तरह के दुविधापूर्ण क्वेश्चंस अराइज होते ज़रूर हैं। हो सकता है आप किसी ऐसे situation में हो जो आपको लगे कि अगर मैं इस दोस्त के लिए करता हूँ तो वो दोस्त नाराज़ हो जाता है, उसने कहा तुमने मेरे साथ ऐसा नहीं किया, तुम उसके पक्ष में चले गए। आदमी का स्वभाव ही कुछ ऐसा है कि वो अपने और अदर में देखता है। आप मेरी तरफ नहीं हैं, आप दूसरे की तरफ हैं, आप मेरे पक्ष में नहीं हैं, आप दूसरे के पक्ष में हैं। वो ये देखता ही नहीं कि जस्टिस क्या कहता है, उससे कोई मतलब नहीं, आप मेरे इंटरेस्ट में हैं या नहीं है। ऑफिस में आपके दो कलीग हैं, दोनों अच्छा काम करते हैं और किसी एक को प्रमोशन देना है तो हो गई मुश्किल। अब आप अपने को समझाएंगे कि यार उसमें ये अच्छा है और उसमें ये नहीं अच्छा है, लेकिन उसको कैसे समझाएंगे जिसको नहीं मिला है, तो फिर आप आलोचना के शिकार होंगे। इसी तरह घर परिवार में कुछ situation होते हैं, रिश्तेदारी में ऐसे situation होते हैं, समाज में ऐसे situation होते हैं जो आपको थोड़ी मुश्किल में डालते तो ज़रूर हैं। फिर भी हम इस तरह के situation में, जिसे हम धर्म संकट कहते हैं, उसमें हम यही चाहते हैं कि ये जिम्मेदारी मुझ पर ना आए, कोई इसकी जिम्मेदारी उठा ले, ईश्वर उठा ले, धर्म ग्रंथ उठा लें, गुरु जी उठा लें, दोस्त उठा लें, कोई टीचर उठा ले, या हमारी मजबूरी, कुछ भी इसकी जिम्मेदारी उठाए, हमें इस जिम्मेदारी से बचाए। और इसीलिए बार बार ऐसी तमाम situation में आदमी दूसरों से मशवरा करता रहता है, दूसरों से सलाह लेना चाहता है। शायर की भी एक दुविधा है, वो भी एक कश्मकश का शिकार है, वो भी ज़िंदगी से सवाल करता है कि ऐ गमे ज़िंदगी कुछ तो दे मशवरा, एक तरफ उसका घर और एक तरफ मैकदा। तो मेरी सलाह मानिए तो उसके घर जाइए, मैकदा जाने की क्या ज़रूरत है। फिर भी मर्ज़ी आपकी।